Jaipur के आरयूएचएस अस्पताल में बच्चों के लिए डायलिसिस की सुविधा शुरू की गई है। जल्द ही इसका विस्तार भी किया जाएगा। इस सुविधा के शुरू होने से आसपास के मरीजों को इसका लाभ मिल रहा है। अस्पताल के अधीक्षक डॉक्टर अजीत सिंह ने बताया कि फिलहाल तीन मशीनों के जरिए बच्चों का डायलिसिस किया जा रहा है। उन्होंने बताया कि यह सुविधा पूर्णतः निःशुल्क है।
यहाँ पर तीन डायलिसिस की मशीन जो स्टार्ट की गई है, उसके अंदर जो पीडियाट्रिक एज ग्रुप के अंदर जो किडनी के पेशेंट्स हैं, जिसमें नेफ्रोटिक सिंड्रोम्स हैं, कई बार कोई इन्फेक्शन के अंदर रीनल शटडाउन हो जाता है, कई बार अभी सीजनल डिजीज़ में डिहाइड्रेशन की वजह से एक्यूट रीनल फेलियर के केसेज आते हैं। ऐसे जो बच्चे दो साल से ऊपर होते हैं उनको कई बार हीमोडायलिसिस की एक बहुत बड़ी अर्जेंट नीड होती है। उसको देखते हुए यहाँ पर पीडियाट्रिक नेफ्रोलॉजी के अंदर डायलिसिस की फैसिलिटी को स्टार्ट किया गया है। ये डायलिसिस चूँकि वर्तमान में आरयूएचएस अस्पताल भी राज्य सरकार की सभी योजनाओं के तहत संचालित है और जो भी राज्य सरकार की निःशुल्क सुविधाएं हैं वो यहाँ पर उपलब्ध कराई जा रही है, चाहे वो डायलिसिस है तो भी वो यहाँ पर निःशुल्क उपलब्ध कराई जा रही है।
बच्चों का डायलिसिस, हीमोडायलिसिस विशेषकर उन बच्चों में जिनके गुर्दे फेल हो चुके हैं, हीमोडायलिसिस ही एक मात्र इलाज है उसका। और बच्चों के हीमोडायलिसिस करने में बहुत सतर्कता बरतनी पड़ती है और बड़ा जटिल प्रोसेस है। तो इस वक्त आरयूएचएस में बच्चों के हीमोडायलिसिस करने के लिए, जो खून का डायलिसिस जिसको कहते हैं, के लिए तीन मशीनों की स्थापना की गई है। वह यहाँ पे बच्चों के डायलिसिस आरंभ हो चुके हैं, जिन पे जो कि निःशुल्क हैं, जिन पे कोई भी चार्ज नहीं लिया जाता है।
यहाँ के जो ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं लोग, ठेठ सांगानेर क्षेत्र, चाकसू क्षेत्र या प्रताप नगर, यहाँ के सभी बच्चों को यह सुविधा से बहुत बढ़िया फायदा मिलेगा।